हेलो दोस्तों, welcome to Padhle JEE once again. दोस्तों मेरा नाम है तेजवीर यादव और आज के इस सेशन में मैं आपके लिए लेके आया हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में इंफॉर्मेशन। दोस्तों मैं आपके लिए लेके आया हूं टॉप IITs और NITs के बारे में इंफॉर्मेशन और उनका कंपैरिजन बाकी कॉलेजेस के साथ में, ठीक है। लेकिन मैं पहले उससे अपना उससे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन करवा देता हूं। दोस्तों मेरा नाम है तेजवीर यादव, बीटेक मैंने अपना कंप्लीट किया है iit bombay से और उसमें भी स्पेसिफिकली अगर आप पूछेंगे तो मैकेनिकल ब्रांच से मैंने अपना बीटेक कंप्लीट किया है। ऑब्वियसली बीटेक iit bombay से कंप्लीट किया है तो इसका मतलब है कि कुछ एग्जाम्स क्लियर करने पड़े होंगे, तो IIT JEE का एग्जाम क्वालिफाई किया है मैंने विद ऑल इंडिया रैंक 1588। उसके साथ साथ मैं कुछ और भी एग्जाम्स क्वालिफाई किए हैं, जैसे मैंने KVPY का एग्जाम क्वालिफाई किया है। ये KVPY क्या होता है? केंद्रीय विद्यालय प्रोत्साहन योजना। इसके बारे में मैं आपको एक अलग से वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। उसके अलावा गेट का एग्जाम भी क्वालिफाई किया है, ये बीटेक के बाद का एग्जाम होता है। इसके बारे में भी मैं अगर आप कमेंट करेंगे तो इसके बारे में भी अलग से एक वीडियो बना दूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट है कि लास्ट नाइन ईयर्स के आसपास मैं केमिस्ट्री पढ़ा रहा हूं और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं IIT और NIT का comparison with other private colleges जो आपको बीटेक करवाते हैं, ठीक है। तो ये कंपैरिजन करवाने के लिए मैं आपको एक एग्जाम्पल से ये चीज़ समझाने की कोशिश करता हूं। देखो जनरली हम लोग जब कपड़े खरीदने जाते हैं ना, तो तीन तरह के, मुझे लगता है कि तीन तरह के जगह हैं जहां पर लोग कपड़े खरीदने जाते हैं, ठीक है। मैं कहां से खरीदता हूं उसके बारे में मैं बताऊंगा, लेकिन तीन तरह के जगह होते हैं जहां से लोग कपड़े खरीदते हैं। एक ये अपना सरोजनी मार्केट है, बेसिकली इसमें लगा रहता है सौ रुपये sale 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 sale. मतलब यहाँ से अगर आप कपड़े लेके आओगे और वहाँ पर इतनी ना भयंकर लाइटिंग होती है कि मतलब आप यहाँ से कपड़े खरीदोगे भी तो भी हो सकता है कि मतलब घर जाते ही पता चले कि अरे ये तो यहाँ से फटा हुआ है, तो यहाँ से फटा हुआ है, इसका तो यही नहीं है, इसकी जेब ही नहीं है, इसकी चेन फेल है, मतलब इस तरह की चीज़ें हो सकती है। चकाचौंध बहुत ज़्यादा रहेगी, लाइटिंग बहुत ज़्यादा रहेगी, लेकिन हो सकता है कि एक्चुअली जब घर जाके आप पहनेंगे तो इसका पूरा का पूरा डिफेक्टिव पीस हो सकता है। तो एक ये तरह की चीज़ होती है, ठीक है। इसके लिए आपको कुछ ज़्यादा मतलब पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, सौ रुपये में आपको एक पीस मिल जाएगा, ठीक है। इसका कंपैरिजन मैं बताऊंगा कि बाकी कॉलेजेस में आप इसको कहां पर रखते हैं इस मार्केट को। उसके बाद में एक ऐसा कुछ मार्केट रहता है यार जो हम लोग मॉल वगैरह में खरीदने जाते हैं, तो वहां पर बेसिकली चकाचौंध भी काफ़ी ज़्यादा होती है और आपको पैसे भी ज़्यादा खर्च करने होते हैं। और तीसरा जो है वो नॉर्मल दुकान होती है, नॉर्मल शॉप्स होती हैं अपने मिडिल क्लास फैमिली के लिए, जहाँ से हम लोग दुकान उकान से खरीद के लाते हैं। और इसमें मतलब चकाचौंध उतनी ज़्यादा में भी नहीं होती होगी, लेकिन लो बजट की ये दुकान होती है। अब मैं यहां पर जो सबसे पहले मैंने ये मार्केट दिखाया था, ये एक्चुअली हमारे प्राइवेट कॉलेजेस हैं जिनकी चकाचौंध बहुत ज़्यादा होती है। चकाचौंध बहुत ज़्यादा होती है मतलब वहां पर दुकान में लाइटिंग इतनी ज़्यादा होती है, कॉलेज के बारे में इतना ज़्यादा हवा बना के रखते हैं। लेकिन एक्चुअली जब आप वहां से बीटेक कंप्लीट करके निकलते हैं तो पता चलता है कि भाई अब जॉब के लिए कोई ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास में।
प्लेसमेंट्स का कोई सीन ही नहीं है। तो ये कॉलेजेस में आपको ज़्यादा एफर्ट भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। मतलब आप लिटरली ट्वेल्थ पास करेंगे, आपके घर पे मैसेज आ जाएगा, आपके घर पे आ जाएंगे लोग कि हाँ भाई हमारे कॉलेज में एडमिशन ले लो, हम ये करवा देंगे, हम वो करवा देंगे। लेकिन जब आप वहाँ पर एक्चुअली एंटर करते हैं तो आपको उसकी सच्चाई मालूम पड़ती है। जैसे इसमें भाई कपड़ा खरीद लिया दुकान में तो बहुत बढ़िया लग रहा था, ऐसा लग रहा था अरे वाह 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 ये पहन के तो मैं एकदम शाहरुख खान लगूंगा, लेकिन घर जाके पता चला अरे इसकी तो चेन ही फेल है, अरे इसकी तो जेब भी खराब है, इसकी तो जेब भी फटी हुई है। तो वैसे ही जब आप उस कॉलेज में एंटर करते हैं उसके बाद में आपको पता चलता है कि अरे भाई साहब ये तो बहुत ही गंदा वाला कट गया हमारा। ठीक है, तो ये है हमारे प्राइवेट कॉलेजेस। ये अपने IITs है जो बेसिकली महंगे है, महंगे एज इन नॉलेज के टर्म्स में महंगे है, मतलब आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी वहाँ पे जाने के लिए, बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे। लेकिन एक बार आप चले गए तो उसके अंदर जाके जैसा आपने पहले उसके बारे में सुना था उससे कहीं ज़्यादा आपको वो और ज़्यादा चकाचौंध वाले लगेंगे, मतलब आपको इतने बढ़िया लगेंगे। एंड में आपको प्लेसमेंट्स के टाइम पे भी फील होगा कि हाँ यार मतलब यहाँ पर मैं आके एकदम मैंने मस्त डिसीजन लिया है, यहाँ पर आने के लिए जो मैंने मेहनत करी है वो अब मुझे लग रहा है कि वर्थ इट है। ठीक है, तो ये अपने IITs है। अपने को क्या करना है जो मेरे फेवरेट है, ऑल्दो मैंने IIT से ही बीटेक किया है, लेकिन मुझे लगता है ये वाले अपने तीसरी कैटेगरी वाले जो अपने NITs है, इनको मैं कंसिडर करता हूं NITs। ठीक है, इनको मैं कंसिडर करता हूं NITs। ये जो NITs हैं चकाचौंध वाले भी हैं, बढ़िया क्वालिटी वाले भी हैं और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत भी नहीं है। मतलब ऑब्वियसली मेहनत तो करनी पड़ेगी, लेकिन ज़्यादा मेहनत मतलब IIT जितनी मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो ये मुझे लगता है कि आप सब बच्चों के लिए एकदम फेवरेट चॉइस होनी चाहिए कि आपको क्वालिटी भी मिलेगी विद लेस एफर्ट्स, क्वालिटी भी मिलेगी विद लेस एफर्ट्स। तो ये कॉलेजेस में जाने के लिए हमको एफर्ट मारना चाहिए। अब मैं आपको बताता हूं कि इन कॉलेजेस में जाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है। ठीक है, तो सबसे पहली बात तो ये है कि अगर हम लोग बात करेंगे IITs में जाना है, ठीक है, तो ऑलमोस्ट इंडिया में अब 23 IITs हो चुके हैं और उन IITs में से 7 IITs जो है वो पुराने वाले IITs है। ठीक है, उन IITs में जाने के लिए हमें दो एग्जाम्स क्लियर करने पड़ते हैं, दो एग्जाम्स क्लियर करने पड़ते हैं। जो पहला एग्जाम होता है वो अपना JEE Main का होता है और JEE Main का एग्जाम जो क्लियर कर पाते हैं, उसका कट ऑफ जो क्लियर कर पाते हैं, उसके बाद में हमें एक और एग्जाम क्लियर करना पड़ता है, वो है अपना JEE एडवांस्ड का। ठीक है, JEE एडवांस्ड के स्कोर के बेसिस पे हमें इन IITs में एडमिशन मिलता है और जहां पर जाकर आप अपनी चकाचौंध वाली जो सोच थी उसके बारे में एकदम सही साबित रहेंगे। ठीक है, तो IITs में जाने के लिए दो <clears throat> दो एग्जाम्स क्लियर करने पड़ेंगे। पहला JEE Main का जो क्लियर करना ही करना है और उसके बाद में है आपका JEE एडवांस्ड का।
JEE Main का जो एग्जाम होगा उसमें बस आपको कट ऑफ से ऊपर मार्क्स लेके आने हैं। अगर उसके ऊपर आप लेके आ गए तो आप JEE एडवांस्ड का पेपर दे सकते हैं। और जो IIT में आपका एडमिशन होगा, कौन से IIT में एडमिशन होगा, कौन सी ब्रांच मिलेगी, ये टोटली डिसाइड किया जाता है JEE एडवांस्ड के स्कोर से। मतलब आपने JEE Main में क्या स्कोर किया है, बस कट ऑफ से ऊपर क्लियर कर लिया, कट ऑफ से ऊपर लेके आ गए, तो उसके बाद में चाहे आपने बहुत ज्यादा मार्क्स लेके आए हो या बहुत कम मार्क्स लेके आए हो, बस कट ऑफ से ऊपर है, इसका मतलब है कि आप JEE एडवांस दे सकते हो। और JEE एडवांस में जो आपका स्कोर है वो डिसाइड करेगा कि आपको IIT में कौन सी सीट मिलने वाली है, आपको IIT में कौन सी ब्रांच मिलने वाली है। ठीक है जी, मतलब IIT का जो अलॉटमेंट होगा, IIT का जो ब्रांच आपको मिलेगा, उस ब्रांच को JEE Main का स्कोर डिसाइड नहीं करेगा। JEE Main में तो बस आपको मिनिमम कट ऑफ से ऊपर लेके आने हैं, अगर उस कट ऑफ से नीचे लेके आप आए, इसका मतलब है कि आप JEE एडवांस का एग्जाम ही नहीं दे सकते, IIT का IIT का एग्जाम ही नहीं दे सकते, IIT में जा ही नहीं सकते। उसमें कट ऑफ से ऊपर लेके आ गए तो JEE एडवांस का पेपर दे पाएंगे और उस पेपर में कितना अच्छा स्कोर करेंगे उसके बेसिस पे आपको ब्रांचेस मिलेंगे। ठीक है जी, अब उसके बाद में आती है बारी एनआईटीज की। अगर एनआईटीज की बात करेंगे तो वहां पर आपको JEE Main के स्कोर के बेसिस पे ही ब्रांच मिलेगी, JEE Main के बेसिस पे ही कॉलेज मिलेगा। मतलब JEE Main का जो स्कोर आपका रहेगा, भाई बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो JEE Main का एग्जाम तो क्लियर कर लेते होंगे लेकिन JEE एडवांस का नहीं कर पाए, तो वो बच्चे जो हैं वो एनआईटीज में जाते हैं और JEE Main में जो आपका स्कोर है वो डिसाइड करेगा कि आपको कौन सा एनआईटीज मिल, कौन सा NIT मिलेगा और उसमें कौन सी ब्रांच मिलेगी। ठीक है, कुछ टॉप आईआईटीज की बात करूं मैं तो IIT दिल्ली जो है वो काफ़ी बढ़िया रैंकिंग पे चल रहा है। IIT दिल्ली के बहुत सारे लोग जो है वो बहुत सारे स्टार्टअप्स में इन्वॉल्व हैं, बहुत सारी कंपनीज उन्होंने खड़ी करी हैं, बहुत सारे लोगों को रोजगार दे रहे हैं, एम्प्लॉयमेंट दे रहे हैं, खुद एम्प्लॉयमेंट ढूंढ नहीं रहे, दूसरे लोगों को दे रहे हैं। तो ऐसे आईआईटीज के जो पास आउट एल्यूमिनाई हैं वो हैं। उसके अलावा कुछ एनआईटीज भी हैं जो काफ़ी अच्छे हैं। iit bombay के मैं कुछ यहाँ पर फोटोज लेके आया हूँ, ये iit bombay के फोटोज हैं। मतलब मैं ये फोटोज एक्चुअली इसलिए लेके आया हूँ ताकि आपको ये फील हो कि भाई ऐसा नहीं है कि IIT में जाने के बाद में आपको सिर्फ पढ़ाई ही पढ़ाई करनी पड़ेगी, बहुत ही बढ़िया आपको इंफ्रास्ट्रक्चर भी मिलेगा, बहुत ही बढ़िया बेहतरीन मॉडर्न लैब्स मिलेंगी। ठीक है, तो जिन बच्चों को रिसर्च वगैरह में इंटरेस्ट है वो वाले बच्चे भी यहाँ पर उनके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ें देखने को मिलती हैं। ठीक है जी, ये देखो कुछ लैब्स की फ़ोटो मैं लेके आया हूँ यहाँ पर जो आईआईटीज़ में आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ पर आप पूरा अपना रिसर्च का काम भी कर सकते हैं, बहुत सारे पीएचडी वाले लोग यहाँ पर काफ़ी मेहनत करते हैं। उसके बाद में टॉप एनआईटीज़ की बात करूँ तो कुछ एनआईटीज़ में काफ़ी अच्छा नाम है, जैसे NIT वारंगल है, काफ़ी बढ़िया कॉलेज माना जाता है। NIT वारंगल के पास आउट जो स्टूडेंट्स है वो IIT से पास आउट स्टूडेंट से भी ज़्यादा पैकेज फोड़ देते हैं। तो मतलब NIT वाले बच्चे भी बहुत ही बढ़िया करते हैं। तो NIT वाले मैंने बताया ना आपको, जो कम मेहनत में आप बहुत अच्छी चीज़ जो पा सकते हैं वो है अपनी एनआईटीज, ठीक है। अच्छा जी, उसके अलावा NIT त्रिची है, इसका भी काफ़ी अच्छा नाम है, इसमें भी काफ़ी अच्छे पैकेजेस जो हैं वो बच्चे फोड़ते हैं। उसके अलावा कुछ प्राइवेट कॉलेजेस भी हैं, कुछ प्राइवेट कॉलेजेस भी हैं जिसमें एक अपना नाम आता है बिट्स पिलानी का, और ये बिट्स पिलानी अपना खुद का एग्जाम कंडक्ट करवाता है। मतलब इतना बढ़िया इसका कैंपस है, इसका इतना बढ़िया रेपुटेशन है कि ये बोलता है भाई मैं बाकी एग्जाम को मानूंगा ही नहीं, मैं तो खुद का एग्जाम करवाऊंगा। तो ये बिट्स का एग्जाम करवाता है, जिसमें बिट्स पिलानी जो है उसमें <clears throat> टॉप कैंपस में ये आता है। उसके अलावा बिट्स के एक दो कैंपस और हैं, जैसे गो, गोवा में है, हैदराबाद में है, बट बिट्स पिलानी वाले जो बच्चे हैं उनका काफ़ी अच्छा पैकेज रहता है। उसके अलावा अब ये बात हो गई, उसके अलावा भाई अगर Fees की बात करेंगे तो यार IITs में जो अभी इस टाइम पे जो Fees अराउंड वो एक साल की दो लाख के आसपास है, एक साल की दो लाख के आसपास Fees है। लेकिन प्राइवेट कॉलेजेस में यही Fees जो है वो छः से सात लाख रहती है। मतलब Fees भी आपको तीन से चार गुना देनी पड़ेगी और पैकेजेस के नाम पे कुछ भी नहीं है भाई, ठीक है। तो एनआईटीज़ की Fees भी अराउंड IITs इतनी होती है, दो लाख के आसपास रहती है एक साल की। अभी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है ऑब्वियसली, लेकिन IITs और एनआईटीज़ में सरकार काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च करती है, प्राइवेट कॉलेजेस में आपको ही सारा का सारा पैसा खर्च करना पड़ता है। तो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, यूजफुल रहा होगा। इसके बाद मैं आपको बहुत सारी ऐसी वीडियोस लेके आऊँगा जिसमें मैं आपको और भी IITs की लाइफ के बारे में, उसके अलावा और भी इन एग्जाम्स के बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन लेके आऊँगा। ये वीडियो मैंने एक जनरल आइडिया आपको देने के लिए बताई थी, उसके बाद में हम लोग detailed videos one by one लेके आते रहेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.